हेलो एथलीट्स, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में और I hope आप सबकी ट्रेनिंग अच्छे से चल रही होगी। आज के इस वीडियो में मैं आपको 10 STRENGTH वाली एक्सरसाइजेस बताने वाला हूँ जिनको आप अपने वेट ट्रेनिंग के सेशन में इंक्लूड कर सकते हो और इन एक्सरसाइजेस को करने से आपकी STRENGTH बढ़ सकती है। हो सकता है आप इनमें से बहुत सारी एक्सरसाइजेस पहले से कर रहे होंगे, लेकिन फिर भी वीडियो को पूरा एंड तक देखना क्योंकि हो सकता है आपको बहुत सारी नई चीज़ें जानने को मिलेंगी आज इस वीडियो में। अब वैसे STRENGTH के लिए हम लोग बहुत सारी एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको जो एक्सरसाइजेस बताऊंगा ये मेरी फेवरेट है, मतलब मेरे अकॉर्डिंग ये एक्सरसाइजेस आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगी STRENGTH बढ़ाने में। अब STRENGTH की एक्सरसाइजेस को जानने से पहले हम लोग STRENGTH का मतलब समझ लेते हैं कि STRENGTH क्या होती है। STRENGTH का मतलब होता है कि हम कितना ज़्यादा फोर्स लगा सकते हैं। तो ये वीडियो में हम लोग जो भी एक्सरसाइजेस को देखेंगे उनमें हमें कोशिश करना हम ज़्यादा से ज़्यादा फोर्स लगाएं, और अगर हम लोग किसी एक्सरसाइज को ज़्यादा से ज़्यादा वेट के साथ कर रहे हैं तो इसका मतलब यही होता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा फोर्स लगा रहे हैं। तो चलिए आज की हम लोग सबसे पहली एक्सरसाइज को देख लेते हैं। सबसे पहली एक्सरसाइज है स्क्वाट्स, और ये जो एक्सरसाइज है ये आपके लेग्स की STRENGTH को बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। अब जब हम लोग स्क्वाट करते हैं उसमें हमारे ग्लूट्स की मसल यूज़ होती है, हमारे क्वाड्स की मसल यूज़ होती है और साथ में हमारे हैमस्ट्रिंग की मसल्स भी यूज़ होती हैं। लेकिन कौन सी मसल ज़्यादा यूज़ हो रही है ये डिपेंड करते हैं कि हम लोग उस एक्सरसाइज को किस तरीके से कर रहे हैं। जैसे कि अगर हम लोग हमारे पैरों को पास में इस तरीके से रख के स्क्वाट करेंगे तो उसमें हमारे क्वाड्स की मसल पे ज़्यादा लोड आएगा। जो हमारे थाइस का फ्रंट पार्ट रहता है ये मसल ज़्यादा यूज़ होती हैं जब हम लोग पैरों को पास में रख के स्क्वाट करते हैं। लेकिन वहीं पर अगर हम लोग हमारे पैरों को थोड़ा सा दूर रख के बाहर की तरफ टोस को पॉइंट करके स्क्वाट्स करेंगे तो ऐसे में हमारे ग्लूट्स की मसल ज़्यादा एक्टिवेट होंगी और मोस्ट ऑफ द केसेस में एथलीट्स के लिए जो ग्लूट्स की मसल है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। और हमारे हैमस्ट्रिंग की मसल यूज़ हो रही है या नहीं हो रही है वो एक्सरसाइज के टेम्पो पे डिपेंड करेगा। अगर हम लोग स्क्वाट करते टाइम नीचे एकदम धड़ाम से गिर जाएंगे तो हमारे हैमस्ट्रिंग पे बिल्कुल भी लोड नहीं आएगा। लेकिन अगर हम लोग स्क्वाट्स करते टाइम नीचे कंट्रोल और धीरे धीरे आएंगे तो ऐसे में हमारे हैमस्ट्रिंग की मसल ज़्यादा यूज होंगी। अब यहाँ पे जो मैं स्क्वाट की बात कर रहा हूँ ये एक फुल स्क्वाट की बात कर रहा हूँ। आप हाफ स्क्वाट या फिर क्वार्टर स्क्वाट भी कर सकते हो, लेकिन उस तरीके के जो स्क्वाट रहते हैं वो हमारी पावर को बढ़ाने में ज़्यादा हेल्प करते हैं। लेकिन वहीं पे जो फुल स्क्वाट है उसमें हमारी STRENGTH ज़्यादा बढ़ती है। अब जो फुल स्क्वाट रहता है इसमें हम लोग दो तरह के वेरिएशन कर सकते हैं। एक होता है फ्रंट स्क्वाट जिसमें हम लोग रॉड को हमारे बॉडी के आगे होल्ड करते हैं इस तरीके से, और एक होता है बैक स्क्वाट जिसमें जो रॉड है वो हमारे बैक के ऊपर रहती है। अब इन दोनों में से कौन सा स्क्वाट ज़्यादा बेटर रहेगा? अगर आपको सिर्फ STRENGTH को बढ़ाना है तो फिर आप बैक स्क्वाट को कर सकते हो, क्योंकि यूजुअली हम लोग बैक स्क्वाट में फ्रंट स्क्वाट से ज़्यादा वेट उठा पाएंगे और जितना ज़्यादा वेट हम उठाएंगे उतनी हमारी STRENGTH बढ़ेगी। लेकिन अगर आप एक एथलीट हो तो फिर आपको सिर्फ STRENGTH के ऊपर फोकस नहीं करना है, हमें उस STRENGTH को फिर आगे चल के पावर में भी कन्वर्ट करना रहता है। और इसी वजह से मैं फ्रंट स्क्वाट को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, क्योंकि जो स्क्वाट है वो एक STRENGTH वाली एक्सरसाइज है और पावर क्लीन एक पावर वाली एक्सरसाइज है। हम लोग स्टार्टिंग में STRENGTH बढ़ा सकते हैं लेकिन एंड में हमें उसे पावर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इसलिए जो फ्रंट स्क्वाट है वो एक्सरसाइज उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी हमारे लिए पावर क्लीन होगी। हमें फुल स्क्वाट को तो बढ़ाना ही है लेकिन वहीं पर रुकना नहीं है, हमें फिर हमारे पावर क्लीन को भी बढ़ाना है। अगर हम लोग बैक स्क्वाट करेंगे तो उससे हमें पावर क्लीन में हेल्प मिलेगी, लेकिन वो थोड़ी बहुत ही हेल्प मिलेगी। लेकिन अगर हम लोग फ्रंट स्क्वाट करते हैं तो फिर उससे हमारी बॉडी अडेप्ट हो जाती है रॉड को इस तरीके से रख के स्क्वाट करने में और पावर क्लीन में भी हमें इसी तरीके से ऊपर आना पड़ेगा। तो इसलिए अगर हम लोग हमारे ट्रेनिंग में फ्रंट स्क्वाट करेंगे तो वो हमें पावर क्लीन में ज़्यादा हेल्प करेगी। और यूजुअली क्या होता है, अगर हम लोग बैक स्क्वाट में ज़्यादा वजन डालते हैं तो फिर कई बार ऊपर आते टाइम हमारे हिप्स पहले उठ जाते हैं और हमारे शोल्डर्स उसके बाद में उठते हैं, जो कि गलत रहता है। लेकिन अगर हम लोग फ्रंट स्क्वाट करेंगे तो उसमें हमारी टेक्निक उतने जल्दी खराब नहीं होती है। फ्रंट स्क्वाट करते टाइम हम ऐसा नहीं कर पाएंगे कि हिप को पहले उठा लिया फिर बैक को उठाया। वो इसलिए क्योंकि अगर हम लोग हिप को पहले उठा लेंगे तो रॉड नीचे गिर जाएगी और इसी वजह से अगर हम लोग फ्रंट स्क्वाट करते हैं तो उसमें हमारा कोर ज़्यादा अच्छे तरीके से एंगेज होता है। मैं तो अपने एथलीट्स को फ्रंट स्क्वाट ही कराता हूँ और आपको भी कोशिश करना चाहिए कि आप हफ्ते में एक बार तो फ्रंट स्क्वाट करो। अब हम दूसरी STRENGTH वाली एक्सरसाइज को देख लेते हैं और ये है लंजेस। लंजेस को हम लोग एक जगह पे खड़े खड़े भी कर सकते हैं और आगे चलते हुए भी कर सकते हैं। मेरे हिसाब से जो चलने वाले लंजेस है वो एथलीट के लिए ज़्यादा बेटर रहेंगे क्योंकि इसमें हमें हमारे बॉडी को ज़्यादा बैलेंस करना पड़ता है। अब लंजेस को करने से भी हमारे ग्लूट्स, हैमस्ट्रिंग और क्वाड्स की मसल्स में STRENGTH बढ़ती है। अब जो लंजेस रहते हैं हम लोग दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो रहता है कि हम लोग हमारे शोल्डर्स के ऊपर रॉड को रखते हैं और एक और तरीका होता है कि हम लोग हमारे हाथ में डंबल्स को पकड़ के ये एक्सरसाइज को करते हैं। ये दोनों ही तरीके आप यूज कर सकते हो। अगर हम लोग हमारे शोल्डर्स के ऊपर रॉड को रख के करते हैं तो ऐसे में हमारे कोर की मसल्स ज़्यादा यूज होती हैं। लेकिन वहीं पे अगर हम लोग हाथ में डंबल्स को पकड़ के करेंगे और अगर आपने अच्छा हैवी वेट यूज किया डंबल्स में तो फिर आपके फोर आर्म्स की मसल ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगी, जिससे आपकी ग्रिप इंप्रूव होगी और आप डेडलिफ्ट या फिर पावर क्लीन जैसी एक्सरसाइजेस को ज़्यादा अच्छे से कर पाओगे। अब हम लोग आज की तीसरी एक्सरसाइज को देख लेते हैं और ये है सिंगल लेग स्क्वाट्स। मैंने बहुत सारे एथलीट्स ऐसे देखे हैं जो डेढ़ सौ दो सौ किलो से क्वार्टर स्क्वाट करते रहते हैं, लेकिन अगर उनसे एक सिंगल लेग स्क्वाट करने को बोले तो वो ये नहीं कर पाते हैं। अगर आप एक सिंगल लेग स्क्वाट नहीं कर पाते हो तो आपको सबसे पहले इस एक्सरसाइज को परफेक्ट करना है, उसके बाद ही आप वेट ट्रेनिंग में ज़्यादा वेट उठाने पे ध्यान देना। वो इसलिए क्योंकि अगर हम लोग हमारे खुद के बॉडी को ही कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, हम लोग खुद के बॉडी वेट एक्सरसाइजेस को अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा वेट लिफ्ट करने का कोई मतलब नहीं है। अब सिंगल लेग स्क्वाट्स करने से आपके सेम वही लेग्स की मसल स्ट्रांग होंगी और साथ में आपके हिप की मोबिलिटी भी इंप्रूव होती है, जो कि आपको बहुत सारी इंजरी से बचा सकता है। अब जो चौथी एक्सरसाइज है वो है बेंच प्रेस। ये एक्सरसाइज को करने से आपके चेस्ट, शोल्डर्स और ट्राइसेप की मसल्स की STRENGTH बढ़ती है और ये जो एक्सरसाइज है आपके अपर बॉडी की STRENGTH को बढ़ाने में काफी ज्यादा हेल्प करेगी। वैसे ज्यादातर एथलीट्स के लिए लोअर बॉडी की मसल ज्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, तो हम लोग अपर बॉडी की STRENGTH Exercises के बारे में बहुत ज्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे। आप बेंच प्रेस को कर सकते हो अपनी अपर बॉडी की STRENGTH को बढ़ाने के लिए। अब पांचवी एक्सरसाइज भी आपकी अपर बॉडी की STRENGTH के लिए है और ये है मिलिट्री प्रेस। इसमें आपको रॉड को अपने शोल्डर्स के ऊपर इस तरीके से पकड़ना रहता है और ऊपर की तरफ पुश करना होता है। इसमें भी दो वेरिएशन है, एक है कि हम लोग हमारी बॉडी के आगे रॉड को लेके आते हैं और एक है कि हम लोग गर्दन के पीछे रखते हैं रॉड को। मेरे हिसाब से इनमें से फ्रंट वाला ज्यादा बेटर रहेगा। अब ये चौथी और पांचवी एक्सरसाइज जो हमने देखी है ये अपर बॉडी की STRENGTH की एक्सरसाइजेस है और इनमें हम लोग पुश वाली STRENGTH को बढ़ाते हैं। जब हम लोग बेंच प्रेस करते हैं तब हम लोग रॉड को सामने की तरफ पुश करते हैं और मिलिट्री प्रेस में भी हम लोग रॉड को ऊपर की तरफ पुश करते हैं। लेकिन अगर हमें हमारे पुल करने वाली STRENGTH को बढ़ाना है, मतलब खींचने वाली STRENGTH को बढ़ाना है, तो उसके लिए हम लोग पुलअप्स को कर सकते हैं। तो जो छठी एक्सरसाइज है वो है पुलअप्स। ये आपके अपर बैक और बाइसेप्स की मसल्स को भी स्ट्रॉन्ग करेगा।
अब हम लोग सेवेंथ एक्सरसाइज को देख लेते हैं और ये है डेडलिफ्ट। डेडलिफ्ट में भी हम लोग दो तीन तरह के वेरिएशंस कर सकते हैं। सबसे पहला वेरिएशन है स्टिफ लेग डेडलिफ्ट या फिर रोमेनियन डेडलिफ्ट भी बोलते हैं लोग इसे। इसमें हमें हमारे पैरों को सीधा रख के इस रॉड को उठाने की कोशिश करना है। जो स्टिफ लेग डेडलिफ्ट रहती है, इसमें हमारे हैमस्ट्रिंग की मसल और लोअर बैक की मसल स्ट्रॉन्ग होती है। इसके साथ में आप कन्वेंशनल डेडलिफ्ट भी कर सकते हो। इसमें हमें हमारे पैरों को सीधा नहीं रखना होता पूरे टाइम। इसमें ऊपर आते हुए हमारे घुटने सीधे हो जाते हैं और नीचे जाते टाइम हम लोग हमारे घुटनों को फोल्ड करते हैं। अब ये जो कन्वेंशनल डेडलिफ्ट रहती है, इसमें हम लोग दो तरह की ग्रिप बना सकते हैं। एक होता है कि सेम डायरेक्शन में हम लोग हमारे हाथों को रखते हैं और एक होती है अल्टरनेट ग्रिप, जिसमें हमारा एक हाथ इस तरीके से रहता है और दूसरा हाथ ऐसा रहता है। हम लोग दोनों तरीके से कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको आगे चल के अपनी पावर को भी बढ़ाना है तो उसके लिए आपको कोशिश करना चाहिए कि आप सेम साइड ग्रिप पकड़ो, क्योंकि जब हम लोग पावर क्लीन करेंगे उसमें हमें रॉड को इसी तरीके से पकड़ना होगा। अगर आप इस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा डेडलिफ्ट करोगे तो ऐसे में आपकी ग्रिप की STRENGTH इंप्रूव होगी और इससे आपकी पावर क्लीन भी बढ़ेगी आगे चल के। हम जो भी एक्सरसाइज हमारे वर्कआउट में करते हैं, हमें कोशिश करना है कि उस एक्सरसाइज को अच्छे से करने से हमारी कोई और एक्सरसाइज भी इंप्रूव हो जाए। जैसे अगर हम लोग इस तरीके से रॉड को पकड़ के डेडलिफ्ट करेंगे तो उससे हमारी पावर क्लीन इंप्रूव होगी, क्योंकि उसमें हमें इसी तरीके से रॉड को ऊपर उठाना है। लेकिन वहीं पे अगर हम लोग इस तरीके से रॉड को पकड़ के डेडलिफ्ट करेंगे तो उससे हमारे पावर क्लीन पे उतना ज़्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। अब डेडलिफ्ट का एक और वेरिएशन होता है सुमो डेडलिफ्ट, और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ इस तरीके का डेडलिफ्ट मत करना। ये सिर्फ आपके ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए है। इससे बस आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा कि हाँ हमने इतना ज़्यादा वेट उठा लिया, लेकिन उससे अच्छा है कि आप कन्वेंशनल डेडलिफ्ट में इस तरीके से ग्रिप बना के ज़्यादा से ज़्यादा वेट को लिफ्ट करो। और एक और बात, ज़्यादा वेट लिफ्ट करने के चक्कर में हमें हमारी टेक्निक को ज़्यादा खराब नहीं करना है। अब हम लोग आठवीं एक्सरसाइज को देख लेते हैं और ये है गुड मॉर्निंग। इसमें हमें रॉड को हमारे बैक के ऊपर इस तरीके से रखना होता है और हमारे अपर बॉडी को नीचे की तरफ झुकाना होता है। इसमें हमें कोशिश करना है कि हमारे घुटने कम से कम मुड़े और बैक पूरे टाइम स्ट्रेट रहे। ये एक्सरसाइज आपके लोअर बैक और हैमस्ट्रिंग्स की STRENGTH को बढ़ाने में काफी ज्यादा हेल्प करेगी। अब जो नाइन्थ एक्सरसाइज है वो है हाइपर एक्सटेंशन। ये एक्सरसाइज को करने से आपके लोअर बैक की STRENGTH इंप्रूव होगी और साथ में हमने पहले जो STRENGTH वाली एक्सरसाइजेस को देखा है उनमें भी ये एक्सरसाइज आपको हेल्प करेगी। अगर आपकी लोअर बैक स्ट्रॉन्ग रहती है तो फिर आप डेडलिफ्ट ज्यादा अच्छे से कर पाओगे, आप फ्रंट स्क्वाट ज्यादा अच्छे से कर पाओगे, लंजेस करते टाइम भी आपकी बैक एक सही पोस्चर में रहेगी। तो इसलिए आपको ये एक्सरसाइज को अपने वर्कआउट में जरूर ऐड करना चाहिए। अब हम लोग आज की टेंथ एक्सरसाइज को देख लेते हैं और ये है ओवरहेड स्क्वाट्स। इस एक्सरसाइज को करने से आपके कोर की स्टेबिलिटी इंप्रूव होती है और साथ में आपकी हिप की मोबिलिटी भी बढ़ती है। इसमें इस रॉड को ऊपर इस तरीके से बैलेंस करने से आपके अपर बैक की मसल्स भी स्ट्रांग होंगी और आपका बैलेंस भी इंप्रूव होगा और इस एक्सरसाइज को करने से आप पावर स्नैच को और ज्यादा अच्छे से कर पाओगे। तो ये थी वो दस STRENGTH को बढ़ाने वाली एक्सरसाइजेस। आपको एक दिन में ये सारी एक्सरसाइजेस नहीं करनी है, आप इन एक्सरसाइजेस को दो तीन दिनों में बांट सकते हो। अब लेकिन जब भी आपको STRENGTH वाला वर्कआउट करोगे तो आपको ध्यान देना है कि उस वर्कआउट से पहले आप अच्छे से वार्म अप करो, क्योंकि जितना ज़्यादा अच्छे से आप वार्म अप करोगे आप अपने वर्कआउट को उतना ज़्यादा अच्छे से कर पाओगे। और अगर आपको जानना है कि सही तरीके से वार्म अप कैसे करते हैं तो उसके लिए आप ये वाला वीडियो देख सकते हो। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय और आपके ट्रेनिंग के लिए ऑल द बेस्ट.